प्रधानमंत्री ग्रामीण आवास योजना के अंतर्गत सरकार की तरफ से बड़ा ऐलान कर दिया गया है। अगर आप भी प्रधानमंत्री ग्रामीण आवास योजना के अंतर्गत लाभ लेना चाहते हैं या फिर आपने पहले ही आवेदन किया हुआ है तो इस वीडियो को आप जरूर वॉच करेगा। दोस्तों, सरकार की तरफ से लाभार्थियों के लिए बड़ी खुशखबरी जारी कर दी गई है, जिसके बारे में हम आपको जानकारी देने जा रहे हैं। दोस्तों, किन व्यक्तियों को पक्के मकान सरकार देने जा रही है उसके बारे में भी बताएंगे, और दोस्तों कौन व्यक्ति यह लाभ ले सकता है, तमाम जानकारी हम आपको देने वाले हैं। अगर आप भी चाहते हैं कि आपको भी पक्के मकान मिले तो इस वीडियो को आप देखते रहिएगा। आपसे हमारा निवेदन रहेगा कि अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, शेयर करिएगा। चैनल पर आप पहली बार आए हैं, चैनल को आप जरूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, अगर आप भी आवास योजना के लाभार्थी हैं या फिर प्रधानमंत्री ग्रामीण आवास योजना के अंतर्गत आप लाभ लेना चाहते हैं, पक्के मकान लेना चाहते हैं, तो आपके लिए बड़ी खुशखबरी जारी हो चुकी है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि सरकार ने हाल ही में एक बड़ा ऐलान किया है, जिसके अंतर्गत लाभार्थियों को मुफ्त में पक्के मकान मिलने जा रहे हैं। लेकिन दोस्तों, इस योजना के अंतर्गत कई बड़े नियम भी निर्धारित किए गए हैं। उन सभी नियमों का पालन करते हुए ही लाभार्थी को उन्हें पक्के मकान दिए जाएंगे। जो व्यक्ति नियमों का पालन नहीं करते हैं उनको इस योजना का लाभ नहीं मिलने वाला है। कौन-कौन व्यक्ति या फिर किस-किस व्यक्ति को लाभ यहां पर मिलने वाला है उसके बारे में भी सरकार ने गाइडलाइन जारी की हुई है, उसके बारे में भी हम आपको बताएंगे। अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है दोस्तों तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि सरकार ने प्रधानमंत्री ग्रामीण आवास योजना के अंतर्गत दो लाख पिचानवे हजार सॉरी दो करोड़ पिचानवे लाख, ठीक है दोस्तों, सरकार की तरफ से जो मकान है वह बनाए जाएंगे। यहां पर जो लक्ष्य सरकार द्वारा रखा गया है वह है दो करोड़ पिचानवे लाख।
अब दोस्तों, यहाँ पर अब तक जो मकान बनाए गए हैं वह दो करोड़ मकान सरकार ने लगभग अब तक बना लिए हैं, यानी कि अभी भी पिचानवे लाख घर बनाने बाकी हैं, जिनको सरकार अब बनाने जा रही है। दोस्तों, जिन्हें सरकार ध्यान में रखते हुए प्रधानमंत्री ग्रामीण आवास योजना के अंतर्गत 2024 तक जारी रखने के लिए मंजूरी दे दी गई है। यानी कि जो लक्ष्य अभी पूरा होना बाकी है, पिचानवे लाख जो नए घर हैं वह 2024 में भी बनाए जाएंगे। हालांकि यह दोस्तों यहाँ पर जो टारगेट रखा गया था वह 2023 तक रखा गया था, लेकिन इसको अब बढ़ा दिया गया है। जिन व्यक्तियों को पक्के मकान नहीं मिले हैं उन्हें अब सरकार पक्के मकान देने जा रही है 2024 तक, यानी कि एक साल और आपके पास बाकी हैं आपको लाभ देने के लिए। इससे लाखों ग्रामीणों को फायदा होने वाला है। दोस्तों, आपको बता दें कि इस योजना का लाभ उन्हीं लोगों को दिया जाता है जिनके पास पक्के मकान नहीं हैं, जिनकी कच्चे छतें हैं, असंगठित क्षेत्र में रहते हैं, मेहनत मजदूरी करते हैं, उन सभी लोगों को पक्के मकान दिए जाएंगे, आवास योजना के अंतर्गत लाभ दिया जाएगा। दोस्तों, आपकी जानकारी के लिए बता दें कि अगर आप पहाड़ी क्षेत्र से हैं, पहाड़ी क्षेत्र में आप रहते हैं, तो सरकार आपको जो लाभ देगी वह एक लाख तीस हजार रुपये यहाँ पर आपको मिलने वाले हैं। वहीं जो समतल भूमि पर रहते हैं उन्हें एक लाख बीस हजार रुपये सरकार देगी। यानी कि टोटल यहाँ पर जो आपको कुल मिलाकर जो सरकार लाभ दे रही है वह दो लाख पचास हजार रुपये सरकार की तरफ से दिए जा रहे हैं। अगर आप भी लाभ लेना चाहते हैं तो आप किसी भी नज़दीकी जनसेवा केंद्र पर जाकर आवास के लिए अप्लाई कर सकते हैं, या फिर आपने पहले ही अप्लाई किया हुआ है तो दोस्तों आप अपने आवास की लिस्ट जरूर चेक करिएगा। हो सकता है कि आपका नाम भी उस लिस्ट में शामिल हो जिनका लाभ अब सरकार हाल ही में दे रही है। I hope आपको जानकारी अच्छी लगी होगी। यदि आपका कोई भी सवाल है तो सवाल करिएगा। चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को ऑल पर सेलेक्ट कर लीजिएगा ताकि आने वाले सभी वीडियोस आप तक पहुंच सके। वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को आप अभी लाइक कर दीजिएगा। तो मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में दोस्तों, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।